The Lover, The Strength, Devil, Chariot, Hierophant So guys, आपके connection में मुझे na family issues दिख रहे हैं आप दोनों के बीच में caste, religion, ठीक है? तो ये सब differences मुझे दिख रहे है Ace of Wands, Five of Swords, Okay The Hangman, Two of Pentacles, Eight of Pentacles, The Fool आप अपने पार्टनर को properly understand नहीं कर पा रहे हो ठीक है guys, अब तब आप जिनके बारे में भी reading देख रहे हो ना वो person है तो वो person के जो behavior ना को मतलब आपके समझ के बाहर है, ठीक है? आप समझ नहीं पा रहे हो, ये किस type का person है क्योंकि ये person बहुत ज़्यादा aggressive, ठीक है? डेविल वाले energy में आ जाते है कभी तो ये person आपको बहुत pamper करेंगे care करेंगे, बड़े-बड़े promises करेंगे ठीक है? आप ना पूरा उन पे trust करने लग जाते हो इतना सुधर कर दिखा देते हैं बहुत अच्छा बनकर दिखा देते हैं कि आप ही इनकी priority हो आप सच मतलब आप ना आपके साथ ही मतलब ये loyal रहेंगे ऐसे सी बात मतलब करेंगे आप से ठीक है? बहुत प्यार दिखाते हैं ये person लेकिन other side ना वो टेविल वाली personality में आ जाते हैं आपको जूट बोलना, manipulate करना, dominate करना, troll करने की कोशिश करना, ठीक है? मुँ में कुछ भी बोल देंगे ठीक है? बहुत ही bad language के साथ आप से बात करना बहुत ही बुरे बुरे शब्दों का प्रयोग करना जो मन में आ रहा है ना जो भी मुँ में आ रहा है उसे बोल देना तो guys ना, मुझे इन कास के चुना ऐसे ही energy दिखाए देते हैं, ठीक है? आप ना, अपने person की दो side देखकर बहुत परिशान हो आप ना, बहुत confused doubt में हो अभी फिलाल, ठीक है? इस relationship को लेकर, also आपको ना, अपने person के साथ, डीप feeling से मैसोज होती है, बट आपकी person, जो double side behavior है कभी तो, वो कुछ और show करते हैं, और कुछ और निकलता है, ठीक है? कभी इतने प्यार करने वाला, मतलब बन जाते हैं, ये इतना love दिखाते हैं, ठीक है? तो, कभी इतने बुरे बन जाते हैं, ये person, बहुत ही weird behavior करने लग जाते हैं, ठीक है? आप अपने person के लिए काफी passionate हो, काफी जादा passion है, आपके अंदर, ठीक है? Also guys, attraction भी है, person की तरफ, आपका अपने person के तरफ, आप ना चाहते हो ना कि, आपकी person, इस relationship को new से start करें, आपके साथ, okay? Also, आपकी person को na, regret, regret हो, realization हो की, realization हो की आपके साथ बहुत बुरा किया है, ठीक है? आप ऐसा चाहते हो, कि ये ऐसा feel करें, आपको approach करें, ठीक है? Also, आप चाहते हो कि आपकी person को realize हो, कि ये ना, पर जो कर रहे है, वो गलत कर रहे है, यहाँ पना आपके relationship में, मुझे किनी-किनी लोगों के लिए family issues दिख रहा है, ये person आपके दिमाग में बिल्कुल भी नहीं जाते है, guys, ये आपके दिमाग में, मतलब, इतना बैट गये ह जाने का नाम नहीं ले रहे, ठीक है, ये person आपके दिमाग से बिल्कुल नहीं जा रहे, guys, इस person की सारी reality मतलब, आपके सामने है, ठीक है, आप इनको बहुत अच्छे तरह से जानते हो, कि ये क्या है, लेकिन फिर भी ना, ये person आपके दिमाग से नहीं जाते है, कोशिश भी करते हैं, new start करने की, but आप लोग ना, stuck हो जाते हो, ठीक है, move on ही कर पा रहे हो, तो guys, आप लोग ना, अपने life को, balance करने की, मतलब, next side से, मतलब, balance करने की, पूरी कोशिश कर रहे हो, ठीक है, मुझे, ऐसे भी energy मिल रही है, eight of pentacles, हो सकता है, आप लोग, बहुत manifestation कर रहे हो, guys ठीक है, also, इस person का ख्याले ना, आपके दिमाग में ही रहता है, मतलब, जाता नहीं है, आप इना, बिल्कुल परिशान हो चुके हो, कि ऐसा हो क्यों रहे है, आपको बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है, ठीक है, आप इना, अपने life में, कैसे balance कर रहे हो, आप ही जानते हो, इस person के वज़े से आपके life में काफी disturbance हो रहे है, इसके वज़े से ना, आप बहुत stuck हो गए हो, also आप कभी-कभी ना, बहुत frustrated feel करते हो, ठीक है, the fool, okay, तो ये card यही बता रहा है, कि ना, आप कभी-कभी ना, universe को surrender करने की भी सोचते हो, ठीक है, क्योंकि ना, इस relationship में आपने आपके पूरे life को ना, काफी मतब effect किया है, ठीक है, काफी प्रभावित किया है, आपके life में आप हर चीज़ को मतब तो deal कर लेते हो, बट आपको ना, इस relationship को जो आपके person के साथ है, वो चीज़ आपको समझ नहीं आती है, आप अपने person की कौन सी बातों पर विश्वास करे और कौन सी बातों पर विश्वास ना करे, कुछ मतबर समझ नहीं आता है, और इस person के साथ, मेरा क्या connection है, आप इस सब चीज़ समझने के वी, खुद से बात करके समझने के वी कोशिश करते है, ठीक है, आप मतलब, यही सूचते हो कि मेरी life में क्या हो रहा है आके, इस person के behavior से आप अच्छी तरह से वाकिफ है, लाइकना यह aggressive है, rude है, toxic है, फिर भी, यह person आपके दिमाग से नहीं जा रहे है, 24 hours यह person आपके दिमाग में रहते है, ठीक है, तो guys, यह सब चीज़े आपको परिशान करती है, आपना बहुत confused हो, फिलहाल present के energy में, आपके energy में ठीक है, परिशन के energy में, आपके person एक ना एक दिन आप से शादी करेंगे, ठीक है, यह person, क्योंकि यह आपको अपने लिए perfect मानते है, page of pentacles, queen of cups, guys, यह person आएंगे जरूर आपके पास, यहाँ पना page of pentacles का card है, जो slow energy को show करता है, इस person के जो मन में आपसे शादी करने का इस cards के, इस card के दूरा, so I can see that, आपके person presently मुझे इतने stable नहीं दिख रहे है, कि यह आपको commitment दे, commitment दे सके, अब आपके person सोच रहे है कि आप मुझे stable होना है, कुछ ना कुछ अच्छा करना है, अब अपनी life में and then बात में commitment के सोचूंगे, सोचेंगे, सोचूंगे, ठीक है So guys, यह person आपसे शादितों करना चाते है, for sure, but, कहीना कहीना, मुझे इनको वहाँ अपन थोड़ा time लगेगा, ऐसी energy, मतलब, इन cards के छूर लग रहा है, तो slow होगा, पर होगा जरूर, यह person आपको perfect मानते है, क्योंकि ना, queens of cups के energy यहाँ पे, ठीक है, तो यह card आपके बारे म यहीं बताता है, कि ना, आप इस person के सारे negativity जानते हुए भी ना, इनको इतना, मतलब, इतना चाहते हो, आप इनको छोड़कर नहीं जा सकते हो, हमेशा इनके साथ रहना चाहते हो, ठीक है, आप हमेशा इनके साथ खड़े रहते हो, तो आप इतना प्यार करते हो, आप एक true personality हो, सच्छे मन के पसन हो, और आप काफी emotional पसन भी हो, आप feelings को समझते हो, आपके जैसा पसन ना, दूसरा कोई नहीं है, ठीक है, तो आपके पसन ये सारी बातें सोचते रहते हैं, आपके बारे में, ठीक है, तो यहां पे जो signs है ना, guys, वह है Taurus, Virgo, Capricorn, ठीक है, Strength, Knight of Swords, Ace of Pentacles, ओके, तो Leo का sign भी है यहां पे, overall, guys, मुझे यहां पे ना, सारे signs दिख रहे है, ठीक है, यहां पर मुझे delay दिखाई देता है, यहां पर, क्योंकि 8 का, 8 number का card निकला है ना, commitment तो देंगे, ठीक है, but guys, थोड़ा delay होगा, देर होगा, ठीक है, Guys, आपकी person अपसे time चाहते है, क्योंकि यह person अपने life में stability लाना चाहते है, यह person चाहते है, कि आप इनसे connected रहे, आप इस तरह से इनसे बात करना बंद ना करे, आप इनके साथ connected रहो, यह person ऐसा feel करते है, कि आप जब इस person से connected रहते हो, तो यह person काफी strong feel करते है, इनके अन्हान एक hope सी बन जाती है ठीक है, कि यह relationship कहीं जाएगा नहीं, यह इनके साथी है आप भी साथ है, सब ठीक है, ठीक है, कभी टूटेगा नहीं तो गाईस, आपके person मतब आपसे time चाते हैं बर्टै आपसे गह नहींपा रहें है पर ये आपसे टाइम चाहते है क्योंकि थोड़ा डिले रिखता है नाइट और स्फॉर्स तो गाइस ये कार्ट आपके परसन का मूट स्विंग भी बताता है आपने जो एकदम से इनसे बात करना छोड़ दिया ना तो इस वजह से बहुत स्विंग हो रहे है इनकी बेचाइनिस हो रही है इन्हां चैन नहीं मिल रहा है आपकी बाते इन्हें असर कर रही है ठीख है शायद आपने इन्हें कुछ ना कुछ जरूर बोला होगा देट टावर ओके आपके परसन ने आपको मुछान को जो दोका दिया है, चीट के आना, आलसो में लक्रोणल रिलेशन्षिप रखे हैं, इस रिलेशन्षि भूण सबनार करके ला है, ठिक?से बाला है, एससाट एक आप के साथ जो रिलेशन है, यही रिलेशन आपके तरफ से ही चल रहे थै जह था मुझे इन कार्ट के च्रू देख रहे थे, आप ही च्रू थे इस लव में, ठीक है, इस रिलेशन्शिप में आप ही काफी effort डाल रहे थे, ठीक है, आपके पसे ने तो कोई भी effort ही नहीं डाला, तावर कार्ट यहीं बताता है कि टावर इतना मज़ूद नहीं था, इसलिए यह टूड गया, और आपको अपना wife और husband समझते हैं, क्योंकि यह सूचते हैं आप perfect हो, जो उनको समझते हो, also guys, आपको भी कहीं न कहीं यही लगता है, sure, three of ones guys, यह पसन आपके बारे में काफी सोचते हैं guys, three of ones का कार्ड यहीं बताता है कि न, यह भी बताता है कि न, आपके अलावा भी न, आपके person के life में और भी कई लड़की या लड़के थे, ठीक है, आप resonate कर ले जगा, ठीक है, but आपके लिए जिस तरह से इस person ने feel किया है न, उस तरह न, इस person ने किसी के लिए feel नहीं किया, also यह person इन सब चीजों को सोचते भी है, यह person आपके साथ physical relation भी बनाना चाहते है, मुझे craving आपके लिए काफी दिखाए देती है, वो चाहते है कि न, आपके साथ connected रहे, eight of sports की जो card है न, यह person न, काफी overthinking कर रहे है, guys, आपके पसन आपके साथ किसी और को कभी नहीं देख सकते है, इन्हां बहुत जलसी होती है, यह person न, अपने love को आप से express करना चाहते है, आपके बिना काफी अकेले हो गए है, आपके बिना इनके life में सब कुछ disbalance हो चुका है, इनक यह खुद की life में यह सारे चीज़े यह आपको clarity करना चाहते है, बताना चाहते है, ठीके और यह बहुत जल्द बताएंगे भी आपको, claim this positive reading by typing angel number 222